Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.
Hello friends, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel RAJASTHAN LEARNER HUB पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में अपन जो पेपर फर्स्ट है तो पेपर फर्स्ट में जो अपन ने पार्ट ए पहले डिस्कस कर चुके हैं और पेपर फर्स्ट का जो part B है जिसमें प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर पचास शब्दों में देना होता है, उस पोर्शन को अपन यहाँ डिस्कस करने वाले हैं। और दोस्तों ये क्वेश्चन से जो है तो ये उन क्वेश्चंस का solution है जो अपन ने वीडियो number RAS MAINS TEST SERIES के क्रम में जो वीडियो नंबर चौंतीस अपलोड किया था तो उसमें अपन ने कुछ क्वेश्चंस प्रोवाइड करवाए थे, तो उन क्वेश्चंस का solutions अपन यहाँ देख रहे हैं। तो दोस्तों पार्ट ए का solutions अपन देख चुके हैं पिछले वीडियो में और इस वीडियो में अपन part B, part B का क्वेश्चंस जो क्वेश्चंस है part B के उनका solutions यहाँ देखेंगे। तो फ्रेंड्स फर्स्ट क्वेश्चन है, write the major recommendations of twelfth finance commission, बारहवीं वित्त आयोग की प्रमुख सिफारिशें लिखिए। तो इसका आंसर पचास शब्दों में देना है। तो आंसर होगा डॉक्टर सी रंगराजन की अध्यक्षता में गठित बारहवीं वित्त आयोग, जो बारहवां वित्त आयोग है सी डॉक्टर सी रंगराजन की अध्यक्षता में गठित किया गया है और ये दो हज़ार छह से लेकर दो हज़ार दस के निम्नलिखित इन्होंने सिफारिशें दी है। अब वो क्या क्या सिफारिशें दी है देखते हैं। तो विभाज-, विभाजन योग्य जो कर है उनमें राज्यों का हिस्सा साढ़े तीस परसेंट होना चाहिए, जो दो हज़ार से दो हज़ार पाँच के बीच में साढ़े उनतीस परसेंट था तो अब साढ़े तीस परसेंट होना चाहिए। क्षैतिज स्थानांतरण के सूत्रों में जनसंख्या जनगणना उन्नीस सौ इकहत्तर के अकॉर्डिंग आय असमता होनी चाहिए, जो आय में असमानता है, और क्षेत्रफल, कर प्रयास, राजकोषीय अनुशासन सम्मिलित होना चाहिए। स्वास्थ्य, शिक्षा, विरासत संरक्षण आदि के क्षेत्र विशेष के अनुरूप अनुदान होना चाहिए। प्रत्येक राज्य को राजकोषीय उत्तरदायित्व विधान लागू करें, जो प्रत्येक राज्य है वह राजकोषीय उत्तरदायित्व विधान लागू करे तथा दो हज़ार आठ से दो हज़ार नौ, नौ तक राजस्व घाटे को जीरो परसेंट तथा राजकोषीय घाटे को तीन परसेंट तक लाए। स्थानीय निकायों के लिए अनुदान सहायता पच्चीस हज़ार करोड़ रुपए हो, जो बीस हज़ार करोड़ रुपए पंचायती राज तथा पाँच हज़ार शहरी स्थानीय निकायों के लिए होनी चाहिए। और दो हज़ार नौ तक ऋण जीडीपी अनुमानित अनुपात को पिचहत्तर परसेंट तक लाए। और दो हज़ार नौ तक कर या जीडीपी में जो अनुपात है को सत्रह पॉइंट छः प्रतिशत तक लाना चाहिए। एंड फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दो, भारत में विदेशी निवेश को आकर्षित करने के लिए किए गए प्रयास बताइए। State the effort made the foreign attract attract foreign investment in India. तो इसका आंसर होगा अनेक क्षेत्रों में विदेशी निवेश की सीमा में वृद्धि की गई है, जैसे रिटेल के क्षेत्र में इक्यावन परसेंट, इंश्योरेंस में छब्बीस से उनचास परसेंट, रक्षा के क्षेत्र में हंड्रेड परसेंट, विदेशी निवेश प्रोत्साहन बोर्ड को की समाप्ति कर दी गई है और व्यवसाय करने में सुगमता को प्रोत्साहन दिया जा रहा है, आधारभूत ढांचे को मजबूत किया जा रहा है, इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत किया जा रहा है, मेक इन इंडिया योजना लागू की गई है, इसके तहत इनमें कुछ लचीलापन लाया गया है। बाजार आग-, आगठित विनिमय दर का प्रयोग करना और फेरा नियम है जो उन्नीस सौ तिहत्तर के स्थान पर फेमा उन्नीस सौ निन्यानवे लागू करना, एकल खिड़की योजना लागू करना और विभिन्न श्रम एवं कर संबंधित सुधारों का इसमें प्रयोग किया गया है।
इनकी सिफारिशें इसमें की गई है। एंड फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीन, बैंकिंग क्षेत्र में विलय के लाभ तथा इसके समक्ष प्रमुख चुनौतियाँ बताइए। जो बैंकिंग क्षेत्र में विलय के जो लाभ है वो तथा इसके समक्ष जो प्रमुख चुनौतियाँ हैं वे क्या क्या चुनौतियाँ हैं, तो इनको बताइए। लाभ तो क्या क्या है, तो सबसे पहले अपन लाभ देख लेते हैं। यह विलयित BANK की परिसंपत्तियाँ एवं आर्थिक स्तर में वृद्धि करेगा जो अब वैश्विक स्तर पर प्रतिस्पर्धा हो सके, प्रतिस्पर्धी हो सकेगा। यह BANK की परिचालन लागत एवं अनावश्यक खर्चा को कम करेगा। BANK की शाखाएँ बढ़ जाएगी। BANK की परिसंपत्तियों में वृद्धि साख में सुधार तथा निवेश को प्रोत्साहित करेगा और आधुनिकीकरण होगा। इससे वित्तीय समावेशन में सहायता करेगा। और जो इसकी चुनौतियां हैं, प्रमुख चुनौतियां क्या क्या हैं, तो वो देख लेते हैं। लाभ तो अपन ने अपन देख चुके हैं, चुनौतियां देखते हैं। ये बैंकों के बीच प्रतिस्पर्धा को कम करेगा। तो दोस्तों जो बैंकों के बीच में प्रतिस्पर्धा होगी उनको कम कर देगा। विलयित BANK को जिनका एनपीए अधिक है उनको मजबूत BANK के एनपीए को भी बढ़ा देंगे और कर्मचारियों की छंटनी की समस्या इसमें हो जाएगी और बैंकों की कम संख्या मंदी का कारण बन सकती है। तो जो बैंकों की कम संख्या होगी वो मंदी का कारण बन सकती है। तो ये इसकी प्रमुख चुनौतियां हैं बैंकिंग क्षेत्र में विलय के लाभ, जो विलय की है। और जो विलय के लाभ है वो अपन देख चुके हैं। परिसंपत्तियों में वृद्धि होगी, BANK की शाखाएँ बढ़ जाएगी और BANK का परिचालन लागत एवं अनावश्यक खर्चों को कम करेगा और इसमें जो परिसंपत्ति और आर्थिक स्तर में वृद्धि करेगा जो वैश्विक स्तर पर प्रतिस्पर्धी हो जाएगा। एंड फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है, फोर्थ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन क्या है, चतुर्थ औद्योगिक क्रांति। विश्व आर्थिक मंच के संस्थापक क्लोस स्वान क्लोस स्वाब के द्वारा दी गई अवधारणा जिसमें वर्तमान समय में प्रचलित तकनीकी विशेषताओं जैसे कृत्रिम बुद्धिमत्ता, big data, robotics, internet of things and blockchain आदि को सम्मिलित किया जाता है। विश्व आर्थिक मंच द्वारा महाराष्ट्र में चतुर्थ औद्योगिक क्रांति से संबंध एक केंद्र खोला गया है जो तीन परियोजना परियोजनाओं ड्रोन, कृत्रिम बुद्धिमत्ता व ब्लॉक चेन को विकसित करेगा। और जो इसके लाभ हुए हैं, नवाचार उद्योगों की दक्षता एवं प्रभावशीलता, उत्पादों की गुणवत्ता, सकल घरेलू उत्पाद में वृद्धि होगी तथा लागतों में कमी आएगी। और जो इसकी चुनौतियां हैं वे क्या क्या चुनौतियां हैं चतुर्थ औद्योगिक क्रांति में? तकनीक आधारित उद्योगों के कारण रोजगार संकट होगा, कम कुशल श्रमिक प्रभावित होंगे और एमएसएमई क्षेत्र पर नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा और असमानता इससे बढ़ेगी, रोजगार के अवसर कम हो जाएंगे इससे। एंड फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पाँच, प्रधानमंत्री अन्नदाता आय संरक्षण अभियान। किसानों के लिए पारिश्रमिक मूल्य सुनिश्चित करने के लिए नई अम्ब्रेला की योजना। इसके तीन घटक हैं, मूल्य समर्थन योजना, केंद्रीय नोडल एजेंसियों द्वारा दालों, तिलहनों एवं गरी खोपरा की भौतिक खरीद जिसमें राज्य सरकार की अग्रणी भूमिका होगी। मूल्य कमी भुगतान योजना, सभी तिलहन जिनके लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य अधिसूचित किया गया है कि विक्रय मूल्य एवं न्यूनतम समर्थन मूल्य के बीच में अंतर को प्रत्यक्ष के विक्रय मूल्य एवं न्यूनतम समर्थन मूल्य के बीच में अंतर को प्रत्यक्ष भुगतान किया जाएगा। निजी खरीद एवं स्टॉकिस्ट पायलट योजना, तिलहनों की खरीद में निजी स्टॉकिस्टों को सम्मिलित किया जाएगा।
एंड फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छः, व्यापार सुगमता सूचकांक में भारत की रैंकिंग में सुधार के कारण बताइए। State the reasons of improve the India's ranking in ease of doing business index. Answer होगा विश्व BANK द्वारा जारी किए जाने वाले व्यापार सुगमता सूचकांक में भारत ने तेईस स्थानों की छलांग लगाते हुए 190 देशों की सूची में 2017 के सौवें स्थान से 2018 में तिहत्तरवां स्थान प्राप्त किया। भारत ने 10 में से 6 संकेतकों में अपने स्थान में सुधार किया है। सात संकेतकों में ये अंतर्राष्ट्रीय श्रेष्ठ प्रयासों के नज़दीक पहुंच गया है। निर्माण अनुमति एवं सीमा पारी व्यापार में नाटकीय वृद्धि हुई है। इसके अलावा व्यवसाय शुरू करने में, साख प्राप्त करने में, विद्युत उपलब्धता और संविद परिवर्तन में भी सुधार देखा गया है। एंड फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सात, कृषि निर्यात नीति के प्रमुख बिंदु बताइए। 2022 तक कृषकों की आय को दोगुना करने के लिए कैबिनेट ने कृषि निर्यात नीति को अनुमति प्रदान की है। 2022 तक 60 बिलियन डॉलर का व्यापार करना, जिसे आगे 100 बिलियन डॉलर तक बढ़ाना इसका प्रमुख लक्ष्य है। और निर्यात उत्पादों एवं गंतव्यों में विविधता लाना, नवीन स्वदेशी जैविक एवं संजातीय कृषि उत्पादों को प्रोत्साहन देना, मुख्य संवर्धित निर्यात प्रोत्साहन हेतु क्लस्टर आधारित दृष्टिकोण को अपना अपनाना और ब्रांड इंडिया को प्रोत्साहन एवं प्रचार करना, निजी निवेश को आकर्षित करना एवं अनुसंधान और विकास को प्रोत्साहन देना, सैनिटरी एवं फाइ फाइटोसैनिटरी मुद्रा जैसे बाधकों को सुलझा कर व्यापार को सुनिश्चित करना आदि इसके प्रमुख बिंदु है। एंड फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ, हरित क्रांति एवं इसके प्रभाव के बारे में लिखिए। तो नॉर्मन बोरलॉग द्वारा शुरू किए गए, जिसमें कृत्रिम उर्वरक, पीड़कनाशी एवं उच्च उत्पादक किस्म के बीजों का उपयोग कर फसलों उत्पादन में वृहद स्तर पर वृद्धि हुई। भारत में हरित क्रांति का श्रेय एम एस स्वामीनाथन को जाता है। और जो हरित क्रांति के जो प्रभाव थे वे सकारात्मक प्रभाव देख लेते हैं पहले। खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित हुई, भारत के खाद्य आयात कम हुए, कृषकों की आय में भी वृद्धि हुई, कृषकों में वैज्ञानिक तरीके एवं यंत्रीकरण बढ़ा, कृषि में निवेश एवं कृषि उत्पादकता बढ़ी। और जो इसके नकारात्मक प्रभाव बढ़े हरित क्रांति के, तो वो क्या प्रभाव पड़े? अंतर क्षेत्रीय असमानता बढ़ गई, जैसे हरियाणा पंजाब संपन्न हुए, जबकि यूपी पश्चिम बंगाल जैसे राज्य पीछे रह गए, क्योंकि इन्हीं का इन, इन जो हरित क्रांति का प्रयोग हरियाणा पंजाब में ही किया गया तो वहाँ वाले संपन्न हो गए और यूपी पश्चिम बंगाल राज्य पिछड़ रह गए। अंतरा फसल असमानता हुई, दालों एवं चावलों को चावल एवं गेहूं द्वारा आच्छादित कर दिया गया। कृषि आगतें, जो कृषि लागतें थी कृषि लागत को बढ़ाती है, तो कृषि की आगत कृषि लागत को बढ़ाती है, उर्वरक प्रयोग भूमि क्षरण हेतु उत्तरदायी है और नकारात्मक प्रभाव को समाप्त करने के लिए संघ हरित क्रांति आवश्यक है। तो दोस्तों जो नकारात्मक प्रभाव को समाप्त करने के लिए संघ हरित क्रांति आवश्यक है। एंड फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नौ, न्यूनतम समर्थन मूल्य के उद्देश्य एवं इसकी गणना पद्धति के बारे में लिखिए।
अब न्यूनतम समर्थन मूल्य के जो उद्देश्य हैं वे हैं कृषकों की आय सुरक्षा करना, कृषकों को आय सुरक्षा प्रदान करना, कृषि पर्यटन में परिवर्तन करना, सार्वजनिक वितरण प्रणाली हेतु खाद्यान्न उपलब्ध करवाना, बाजार में आपूर्ति को प्रबंधित कराना। और जो गणना है इसकी गणना पद्धति क्या है, तो गणना पद्धति इसमें विभिन्न लागतें सम्मिलित की गई है। तो वह है ए टू लागत, कृषि लागत की कुल लागत, बीज, उर्वरक, सिंचाई, व्यय आदि। और जो ए टू प्लस परिवार मजदूरी है, सी टू है जो है व्यापक लागत है, A two plus F L plus भूमि और पूंजी पर देय किराया, इसे आधार लागत भी कहा जाता है सी टू को। न्यूनतम समर्थन मूल्य सदैव सी टू से अधिक होता है, अर्थात सी थ्री बराबर सी टू प्लस सीमांत लागत। सी थ्री की गणना तो की जाती है लेकिन प्रयोग नहीं किया जाता। तो फ्रेंड्स सी थ्री की गणना तो की जाती है लेकिन प्रयोग नहीं किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दस, कृषि विस्तार एवं तकनीकी पर राष्ट्रीय मिशन क्या है? तो कृषि विस्तार एवं तकनीकी तकनीकी पर जो राष्ट्रीय मिशन चलाया जा रहा है वह क्या है? पचास शब्दों में टिप्पणी लिखिए। मिशन का जो उद्देश्य है वह कृषि विस्तार को पुनर्गठित एवं सुदृढ़ करना है ताकि कृषकों को उपयुक्त प्रौद्योगिकी तथा उन्नत कृषि अभ्यासों में सक्षम बनाया जा सके। इसमें चार उप मिशन सम्मिलित है। कृषि विस्तार पर उप मिशन, बीज एवं रोपण सामग्री पर उप मिशन, कृषि मशीनरी पर उप मिशन और कृषि रक्षा एवं पादप निरोध हेतु उप मिशन। इस प्रकार से चार उप मिशन इसमें सम्मिलित किए गए हैं। यह भौतिक पहुंच, सूचना प्रसारण, सूचना एवं प्रसार तकनीकी, सूचना एवं संचार तकनीकी, क्षमता निर्माण, यंत्रीकरण को प्रोत्साहन, गुणवत्ता की उपलब्धता एवं पादप सुरक्षा का प्रयोग करती है। एंड फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ग्यारह, राजस्थान के सोलर पार्कों तथा मेगा सोलर पावर प्रोजेक्ट्स पर टिप्पणी लिखिए। तो राज्य में सौर पार्कों के विकास हेतु तीन संयुक्त उद्यम कंपनियों को सम्मिलित किया गया है। तो M S Urja company of Rajasthan limited and जो Messrs Adani renewable energy park Rajasthan limited है, एक है मेसर्स एस एल। तो तीन टाइप की कंपनियां हैं, जो कंपनियां हैं वे हैं Messrs Urja company of Rajasthan, Messrs Adani renewable energy of park Rajasthan limited and Messrs S L सौर ऊर्जा कंपनी ऑफ राजस्थान लिमिटेड। तो M N I M N I E ने सौर पार्कों एवं अल्ट्रा मेगा सौर पार्कों के विकास के लिए योजना के अंतर्गत चौवन पाँच हज़ार चार सौ तीस मेगावाट के छः सोलर पार्कों को अनुमति दी है। और जो भड़ला सोलर पार्क है, सौर पार्क है सेकंड, वो छः सौ अस्सी मेगावाट राजस्थान सौर पार्क विकास कंपनी के अंतर्गत बनाया गया है। और भड़ला का जो फेज थर्ड है वह एक हज़ार मेगावाट मेसर सौर ऊर्जा कंपनी ऑफ राजस्थान लिमिटेड के द्वारा का प्रयासरत है। और जो भड़ला का फेज फोर्थ है, तो भड़ला के फेज फोर्थ के अंतर है 500 megawatt Adani renewable energy park Rajasthan limited द्वारा किया बनाया गया। और जो फलोदी पोखरण है वहाँ पर साढ़े सात सौ मेगावाट का मेसर्स एसल और ऊर्जा कंपनी ऑफ राजस्थान लिमिटेड के द्वारा भी सौर पार्क विकसित किया जा रहा है। और फतेहगढ़ फेज है तो उसमें फेज वन के अंदर, वन बी के अंदर अडानी समूह द्वारा यहाँ पे प्रयास किया जा रहा है, यहाँ पे सोलर पार्क विकसित किए जा रहे हैं। नोक सौर पार्क, नोक सौर park R S D C L द्वारा भी विकसित यहाँ पे किया जा रहा है सौर पार्क नोक में।
एंड फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बारह, राजस्थान राज्य सहकारी भेड़ एवं ऊन विपणन संघ क्या है, इसके बारे में पचास शब्दों में टिप्पणी लिखिए। राजस्थान राज्य सहकारी भेड़ एवं ऊन विपणन संघ उन्नीस सौ सतहत्तर में यह स्थापित हुआ। भारत सरकार, राजस्थान सरकार एवं भेड़ पालकों की सहकारी समिति इसके सदस्य हैं। यह भेड़ों से प्राप्त ऊन के विपणन का समर्थन करने के लिए निम्नलिखित कार्य करता है। भेड़ पालकों की मध्यस्थता से बचाव करना, भेड़ों की अधिक संख्या वाले क्षेत्रों एवं गाँवों में भेड़ पालकों की प्राथमिक सहकारी समितियों का गठन करना। यह भेड़ पालकों से अतिरिक्त पशु एवं ऊन का क्रय करता है। यह ऊन की ग्रेडिंग एवं विपणन की व्याख्या व्यवस्था करता है और यह मांस की खरीद एवं प्रबंधन भी करता है। तो दोस्तों ये भेड़ पालकों के लिए इस प्रकार से लाभदायक है और भेड़ भेड़ों से संबंधित इसमें पूरा ध्यान रखा जाता है। भेड़ एवं ऊन विपणन संघ इसी के लिए बनाई गई है सहकारी समितियाँ। एंड फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तेरह, राजस्थान में नमक उद्योग पर टिप्पणी लिखिए। खारे पानी की झीलों की उपस्थिति। राजस्थान में नमक उत्पादन के अनुकूल परिस्थितियाँ उपलब्ध हैं। राजस्थान देश का साढ़े राजस्थान देश का बारह प्रतिशत नमक उत्पादन करता है। भारत सरकार का उपक्रम Sambhar salt limited Hindustan salt limited की सहायक सांभर झील से पूरे भारत का आठ पॉइंट सात प्रतिशत नमक उत्पादित करता है और डीडवाना, नागौर एवं पचपदरा बाड़मेर के नमक के स्रोत उत्पादित करती है। यहाँ मतलब जो डीडवाना, नागौर एवं पचपदरा बाड़मेर के जो नमक के स्रोत है वो राज्य नियंत्रित डीडवाना सेलाइन सोर्सेज एवं Rajasthan state chemical works Didwana जो 2008 से निजी है के नियंत्रण में है। तो दोस्तों जो डीडवाना, नागौर एवं पचपदरा बाड़मेर में जो नमक के स्रोत है वो राज्य में नियंत्रित डीडवाना सेलाइन सोर्सेज एवं Rajasthan state chemical works Didwana जो 2008 से निजी क्षेत्र में कार्यरत है के नियंत्रण में ये कार्य कर रही है। और पचपदरा नमक स्रोत जो है जो उन्नीस सौ बानवे से लीज पर है। इसके अलावा कुछ छोटे उद्योगपति फलोदी जोधपुर, लूणकरणसर बीकानेर, पोकरण पोकरण जैसलमेर आदि स्थानों पर नमक उत्पादित कर रहे हैं। राजस्थान नमक उत्पादन मामले में गुजरात और तमिलनाडु के बाद भारत में तीसरा स्थान रखता है नमक उत्पादन में। पहला स्थान है गुजरात एंड सेकंड स्थान है तमिलनाडु। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौदह, राजस्थान निवेश प्रोत्साहन योजना 2014 को संक्षेप में समझाइए। यह योजना 8 अक्टूबर 2014 में शुरू हुई तथा 31 मार्च 2019 तक चलेगी। निवेश में वृद्धि हेतु इसमें निम्न प्रावधान किए गए हैं। तो जो क्या क्या प्रावधान किए गए हैं निवेश हेतु, तो वे हैं विनिर्माण एवं सेवा क्षेत्र दोनों हेतु। तो भूमि रूपांतरण शुल्क में 50 परसेंट की छूट, सात वर्ष के लिए भूमि कर में 50 परसेंट की छूट और भूमि की खरीद या लीज या निर्माण या सुधार पर स्टाम्प शुल्क से 50 प्रतिशत की छूट, सात वर्ष के लिए विद्युत शुल्क से 50 प्रतिशत की छूट और केवल विनिर्माण क्षेत्र हेतु क्या क्या प्रयास किए गए हैं निवेश में वृद्धि हेतु, तो वेट एवं सी एस टी का तीस परसेंट निवेश अनुदान के रूप में, वेट एवं सी एस टी का बीस प्रतिशत तक रोजगार सर्जन अनुदान के रूप में और दोनों के लिए सात वर्ष हेतु ये प्रयास किए गए हैं, इसमें छूट दी गई है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पंद्रह, आंतरिक अंकेक्षण तथा आंतरिक नियंत्रण की तुलनात्मक विवेचना कीजिए। तो difference between the internal audit and internal control. तो आंतरिक अंकेक्षण है वो विशेषज्ञों द्वारा या पेशेवरों द्वारा की गई जांच है। तो जो आंतरिक अंकेक्षण है वह तो विशेषज्ञों या पेशेवरों द्वारा की गई जांच है, जबकि इसका उद्देश्य व्यवसाय की सभी गतिविधियों की जांच करके आंतरिक नियंत्रण की जांच करना, पर्याप्तता की जांच करना होता है तथा व्यावसायिक क्रियाओं के दौरान स्थापित नियमों, प्रक्रियाओं, कानूनों की अनुपालना की जांच करना होता है, जो कार्य समाप्त होने के पश्चात किया जाता है। जबकि आंतरिक नियंत्रण वह सतत प्रक्रिया है जिसमें व्यावसायिक क्रियाओं को संपादित करने के लिए ऐसे नियमों या प्रक्रियाओं का प्रयोग किया जाता है जिससे कार्य संपन्न के दौरान हो। कार्य संपन्न के दौरान ही एक व्यक्ति का कार्य स्वतः ही दूसरे व्यक्ति द्वारा जांच लिया जाता है। तो जो इंटरनल चेकिंग होती है, इंटरनल चेकिंग में कार्य संपादन के दौरान ही एक व्यक्ति का कार्य दूसरे व्यक्ति के द्वारा जांच लिया जाता है, अतः त्रुटि होने से पहले ही उसे रोका जा सकता है, उसी में तुरंत रोका जा सकता है, एक की गलती दूसरा बता सकता है। तो ये इंटरनल चेकिंग के अंतर्गत आता है। एंड फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सोलह, परिचालन चक्र अवधि का विश्लेषण करें। व्यवसाय में निवेशित पूंजी, नगद पूंजी सर्वप्रथम स्टॉक कच्चा माल का स्वरूप ले लेती है, जो अर्धनिर्मित माल, तैयार माल, बिक्री, देनदार आदि कई स्वरूपों चरणों से गुजरती हुई पुनः नगद में बदल जाती है। व्यवसाय में निवेशित नगद पूंजी को सभी व्यवसायिक क्रियाओं चरणों से गुजरने के बाद पुनः नगद में परिवर्तित होने में लगने वाला समय व्यवसाय का परिचालन चक्र कहलाता है। व्यवसाय की कार्यशील पूंजी की आवश्यक मात्रा का निर्धारण परिचालन चक्र अवधि के आधार पर किया जाता है। इसमें कच्चा माल संग्रहण, परिवर्तन, तैयार माल संग्रहण, देनदार वसूली अवधि तथा लेनदार भुगतान अवधि समायोजित की जाती है परिचालन चक्र अवधि में। तो फ्रेंड्स ये था अपना पार्ट बी। पार्ट बी में प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर पचास शब्दों में अपन ने दिया। नेक्स्ट वीडियो में अपन पार्ट सी देखेंगे जिसमें प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर सौ शब्दों में देना होता है। तो दोस्तों पार्ट सी अपन नेक्स्ट वीडियो में ही डिस्कस करेंगे, इसमें अगर डिस्कस करेंगे तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। ओके फ्रेंड्स, जय हिंद, वंदे मातरम।